हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे channel C T T and T E T preparation में। शिक्षक बहाली का संशोधित अधिसूचना जो है जारी हो गई है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि आवेदन पत्र प्राप्ति की तिथि से लेकर नियोजन पत्र निर्गत करने की तिथि क्या है। विभागीय अधिसूचना संख्या तेरह उनतीस दिनांक चार दस दो हज़ार उन्नीस के द्वारा राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में वर्ष 2019-20 में शिक्षकों के नियोजन के संबंध में संशोधित समय तालिका संसूचित किया गया है। जिला शिक्षा पदाधिकारी के साथ नियोजन प्रक्रिया की समीक्षा में यह पाया गया कि कई जिलों के रोस्टर का अनुमोदन एवं अनुमोदित रोस्टर नियोजन इकाइयों को कतिपय कारणों से प्रेषण नहीं किया गया। अपरिहार्य कारणवश अधिसूचना संख्या तेरह उनतीस दिनांक चार दस उन्नीस की कंडिका दो में अंकित नियोजन हेतु समय तालिका निम्नवत संशोधित किया गया है। नियोजन हेतु समय तालिका राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में वर्ष 2019-20 में शिक्षकों के नियोजन की कार्रवाई निम्नलिखित समय तालिका के अनुसार की जाएगी। आवेदन प्राप्ति की तिथि दिनांक तेरह ग्यारह दो हज़ार, सॉरी, तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस, यानी कल आवेदन प्राप्ति की तिथि अंतिम है। तो ये चीज़ तो हो गया कि फिर से डेट बढ़ने की कोई संभावना नहीं है। और उसके बाद मेधा सूची की तैयारी जो है पाँच बारह यानी पाँच दिसंबर से शुरू हो जाएगी और मेधा सूची का नियोजन समिति द्वारा अनुमोदन ग्यारह दिसंबर तक हो जाएगी। मेधा सूची का प्रकाशन सोलह दिसंबर तक हो जाएगी और मेधा सूची पर आपत्ति का जो टाइम रहेगा वो दो जनवरी से लेकर सत्रह जनवरी तक रहेगा। आपत्ति का निराकरण बीस जनवरी से इक्कीस जनवरी तक हो जाएगा और मेधा सूची का अंतिम प्रकाशन जो है वह भी 25 जनवरी तक हो जाएगा। जिला द्वारा पंचायत एवं प्रखंड की मेधा सूची का अनुमोदन 24 फरवरी तक हो जाएगा और नियोजन इकाई द्वारा मेधा सूची का सार्वजनिकरण जो है उनतीस दो दो हज़ार बीस तक हो जाएगा और अनुमोदित मेधा सूची एवं आरक्षण रोस्टर पंजी के अनुरूप उप, उपलब्ध रिक्ति के सापेक्ष चयन सूची का निर्माण जो है पाँच मार्च तक हो जाएगा और चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच एवं नियोजन पत्र निर्गत करने का जो टाइम है वो इकतीस मार्च है, यानी टाइम बहुत लंबा ऊपर खींच के ले गया है। और एक बात आती है कि फिर इलेक्शन भी होने वाला है तो उससे पहले आचार संहिता भी लागू हो जाती है, तो थोड़ी सी परेशानी इसमें आ सकती है। कई चरण में शिक्षक नियोजन जो होता है, जैसे मैं बताई थी कैंप वाला बहाली का जो बात मैं कर रही थी जिस वीडियो में, तो उसमें मैं बताई थी कि एक बार अगर मतलब जो जिनका फर्स्ट में नाम होता है उनका पहले आता है, उसके बाद फिर दूसरे का आता है, तो इस तरह से ऐसा ना हो जाए कहीं कि हाँ एक बार भेजा जाए और उसके बाद आचार संहिता लागू हो जाए, उसके बाद क्या होगा कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो इस पर मैं एक वीडियो अलग से बनाऊंगी। यदि निर्धारित तिथि तक प्रमाण पत्रों की जांच नहीं हो तो इनकी सूचना प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को देते हुए अंतिम तिथि के विस्तार का अनुरोध संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा किया जा सकता है। लेकिन दिया गया है कि अगर प्रमाण पत्र का जो जांच है इस तिथि तक नहीं हो पाए तो फिर जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा उसका तिथि विस्तार करने के लिए कहा जा सकता है। अधिसूचना संख्या तेरह उनतीस दिनांक चार दस उन्नीस में अंकित शेष प्रविष्टि यथावत रहेगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है तो उससे मैं आप लोगों को अपडेट करूंगी। तो जो भी लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।